नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपकी जानकारी में है कि भारत सरकार ने ये प्रस्तावित किया है बजट 2021 के थ्रू कि 2.5 लाख रुपीस से ऊपर के प्रोविडेंट फंड के कंट्रीब्यूशन का इंटरेस्ट टैक्सेबल होगा। इसी इंटरेस्ट के टैक्सेशन से रिलेटेड कुछ faqs मान लीजिए जो एम्प्लॉइज एट लार्ज के दिमाग में चल रहे हैं सर, उन्हीं का उत्तर लेकर के आपके सामने आने की एक कोशिश कर रहा हूं। तो दोस्तों, क्या इंपॉर्टेंट क्वेरीज हैं जिनका उत्तर हम देखने की इस वीडियो के थ्रू कोशिश करेंगे, जैसे which provident fund schemes are covered in the limit of rupees 2.5 lakh contribution, whether limit of rupees 2.5 lakh is including employer's contribution and public provident fund contribution, whether limit of rupees 2.5 lakh includes only voluntary provident fund contribution या जो आपका statutory 12% का contribution है वो भी इसमें शामिल है। What will be the scheme of taxation, that is how such tax will be paid or deducted, whether previous contribution interest shall also be liable to tax under the proposed amendment, क्योंकि बहुत सारे एम्प्लॉइज के दिमाग में ये भी प्रश्न चल रहा है सर कि पहले से भाटिया जी जो मैंने इंटरेस्ट एक्युमुलेट किया है या पहले से जो मेरे कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं, क्या उनका इंटरेस्ट भी इस नई स्कीम में टैक्सेबल होगा? Whether interest on interest shall also be taxable, जैसे आप 2.5 लाख से ऊपर का कंट्रीब्यूशन करते हैं उस पर जो इंटरेस्ट आएगा वो टैक्सेबल होगा, तो क्या उस इंटरेस्ट पर भी जो इंटरेस्ट आएगा वो भी टैक्सेबल होगा? और last, what will be the tax rate on the interest taxable as per the new provision. तो सर इन प्रश्नों का उत्तर हम आगे एक एक करके देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला प्रश्न, which PF schemes are covered in the limit of 2.5 lakh rupees above contribution. समझने की बात क्या है सर कि भारत सरकार ने क्या प्रस्तावित किया है बजट में कि 2.5 लाख रुपीस से ऊपर का यदि आपका कंट्रीब्यूशन है प्रोविडेंट फंड में, तो उससे ऊपर के कंट्रीब्यूशन पर भविष्य में जो इंटरेस्ट आएगा, that is with effect from first of April 21 onwards, वो इंटरेस्ट सर हम टैक्सेबल करेंगे। तो कौन कौन से पीएफ जनरली हम समझते हैं सर? जनरल प्रोविडेंट फंड जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज में चलता है, employees provident fund scheme, employees provident fund act 1925 के हिसाब से फैक्ट्रीज पर, ऑफिसेज पर लॉ एप्लीकेबल होता है। कॉन्ट्रीब्यूटरी प्रोविडेंट फंड भी सर इसका नाम है, रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड भी इसी को बोलते हैं। एंड पब्लिक प्रोविडेंट फंड क्या इस पर्टिकुलर 2.5 लाख रुपीस की लिमिट में आता है या नहीं, उसको भी सर हम आगे डिटेल में डिस्कस करते हैं। अब यहां सर बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, whether limit of rupees 2.5 lakh is including employers contribution and public provident fund contribution. तो आप भी मेरे साथ एक स्वर में कहेंगे कि हाँ भाटिया जी, किसी भी सूरत में एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन तो इसमें कवर्ड नहीं है।
तो दोस्तों क्या ppf contribution इसमें कवर्ड है क्या? मैं आपके सामने प्रपोज्ड अमेंडमेंट पढ़ने जा रहा हूं सर, देखिएगा ये अमेंडमेंट क्या बोलता है। Provided that provisions of this clause, यह है सर section 10 क्लॉज 11 और 10 clause 12 of income tax act में लाया गया प्रोविजो जो 2.5 लाख से ऊपर के contribution को टैक्स करता है, उसमें क्या बात की गई है? Provided that provisions of this clause shall not apply to the income by way of interest in accrued during any previous year in the account of a person to the extent it relates to the amount or aggregate of the amount of contribution made by that person exceeding two lakh fifty thousand rupees in any previous year in that fund. अब यहां जो पॉइंट है ना सर वो क्या है, in that fund word use किया है, फंड्स नहीं है। तो फंड्स नहीं होने से आप बोलेंगे सर क्या फर्क पड़ जाता है। जैसे मान लीजिए एक तो मेरा सर gpf है और एक मेरे पास में ppf अकाउंट और है। अब मैंने gpf में सर 2.5 लाख का contribution कर दिया और ppf में तो मैक्सिमम अलाउड ही 1.5 लाख का contribution है, तो टोटल contribution सर मेरा 4 लाख रुपए हो गया। तो क्योंकि वर्ड जो इस प्रोविजो में है जो अब आना प्रस्तावित है, इसमें वर्ड फंड है, फंड्स नहीं है सर, तो मेरा ऐसा मानना है कि दो फंड्स को मिला करके आपकी ये लिमिट काउंट नहीं की जानी चाहिए। अगर मेरी ये इंटरप्रिटेशन भारत सरकार ने मान ली, अब ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं भारत सरकार ने मान ली, क्योंकि sir central board of direct taxes अभी इस पर फाइनल रूलिंग्स क्लैरिफिकेशन लेकर के आएगी और वो क्लैरिफिकेशन सर हमें आगे के लिए फाइनल गाइडेंस देंगे कि क्या यहां सरकार की मंशा दोनों अमाउंट्स को ऐड करने की है या नहीं है। मुझे प्राइमा फेसाई लगता है सर कि इस प्रकार के contribution को एग्रीगेट करके, इकट्ठे करके सर यहां पर लिमिट कैलकुलेशन नहीं की जाएगी। तो आपका जो एम्प्लॉय contribution है, जो आप किसी भी प्रोविडेंट फंड gpf में, रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में, अप्रूव्ड प्रोविडेंट फंड में अगर आप कंट्रीब्यूट करते हैं और वो 2.5 लाख से ऊपर का contribution है, तो आपके खुद के contribution पर 2.5 लाख से ऊपर के contribution जितना होगा, जैसे मान लीजिए किसी ने 3.5 लाख का contribution किया सर, तो उसमें से 2.5 लाख तक के contribution का ब्याज तो टैक्सेबल नहीं होगा, लेकिन जो 1 लाख रुपए एक्स्ट्रा contribution है सर, उसका जो ब्याज आएगा दोस्तों वो इस नई स्कीम में टैक्सेबल होगा। अब दोस्तों अगला प्रश्न, whether limit of rupees 2.5 lakh includes only voluntary provident fund contribution. VPF क्या है सर? यानी एक तो आपको स्टेचुटरी प्रोविडेंट फंड यानी मैंडेटरी प्रोविडेंट फंड contribution तो करना है, और एक एम्प्लॉय अपनी इच्छा से सैलरी के बराबर, बेसिक सैलरी के बराबर अमाउंट तक पीएफ contribution को ले जा सकते हैं। तो क्या केवल वीपीएफ का अमाउंट 2.5 लाख से ऊपर जाने पर ही ये पर्टिकुलर केस लागू होगा? ऐसा नहीं है दोस्तों। आपका एसपीएफ यानी स्टेटरी प्रोविडेंट फंड यानी minimum requirement plus voluntary provident fund, अगर ये दोनों अमाउंट 2.5 लाख से ऊपर जाते हैं तो उन 2.5 लाख से ऊपर की राशि पर आया ब्याज सर आपके लिए टैक्सेबल होगा। और मैं पुनः सर अपनी बात को प्रूव करने के लिए प्रोविजो जो इंसर्ट होना प्रपोज्ड है उसी पर बात करूंगा। Provisions of this clause shall not apply to the income by way of interest accrued during the previous year in the account of a person to the extent it relates to the amount or aggregate of the amount of contribution made by that person exceeding two lakh fifty thousand rupees in any previous year. यहाँ वॉलेंट्री contribution वर्ड नहीं है सर, तो चाहे आप स्टेचुरी contribution करें चाहे आप वॉलेंट्री contribution करें, जैसे ही आपका एम्प्लॉय contribution 2.5 लाख से ऊपर का है सर, उसके ऊपर जो ब्याज आएगा दोस्तों, वो ब्याज आपका इस स्कीम में टैक्सेबल होने की पूरी संभावना है। अब कुछ लोगों ने सर मुझसे मेरी पिछली वीडियो के संदर्भ में यह भी पूछा कि भाटिया जी इस पर टैक्स कटेगा कैसे, मैं कैसे पे करूंगा, मुझे पे करना है, एम्प्लॉयर पे करेगा। तो पहला आंसर तो मेरा यह है सर, इस पर आप चिंता ना करें, टीडीएस कटेगा मोस्ट प्रोबेबली, और टीडीएस काटने की जिम्मेदारी मोस्ट प्रोबेबली प्रोविडेंट फंड की होगी कि वो आपका जो भी इंटरेस्ट 2.5 लाख से ऊपर के contribution का है उस पर टीडीएस काटे, काट के जमा कराए, आपको टीडीएस सर्टिफिकेट दे। अगर एम्प्लॉयर मैनेज कर रहा है आपका प्रोविडेंट फंड तो एम्प्लॉयर वो टीडीएस काटेगा। तो आपको अपनी जेब से सर मेरी ओपिनियन में ये टैक्स देने की आवश्यकता नहीं है, यानी आपको सेल्फ असेसमेंट एडवांस टैक्स नहीं देना होगा। टीडीएस के रूप में जो भी टैक्स एप्लीकेबल होगा वो यहां पर उस इंटरेस्ट के अमाउंट पर जो 2.5 लाख से ऊपर के contribution का एक्सेस अमाउंट है उस इंटरेस्ट पर सर टीडीएस ऑटोमेटिकली कट करके ही आपको बैलेंस अमाउंट आगे के लिए री इन्वेस्ट माना जाएगा। अब बहुत सारे एम्प्लॉइज की दोस्तों ये चिंता हुई whether previous contribution interest shall also be liable to tax under the proposed amendment. जैसे मान लीजिए सर एक एम्प्लॉय हैं, उनके प्रोविडेंट फंड में अब तक 56 लाख रुपीस का बैलेंस है और इस साल उन्होंने वित्त वर्ष 2021-22 में सर हम मान लेते हैं 4 लाख का contribution किया, तो सर इस 56 लाख रुपीस में उनके पीछे के contribution, उनका पीछे का इंटरेस्ट भी शामिल है जो आगे भी इंटरेस्ट कमाता रहेगा। मेरी ओपिनियन में सर इस इंटरेस्ट के ऊपर नया टैक्सेशन प्रावधान नहीं आएगा। लेकिन दोस्तों जो 21-22 ऑनवर्ड्स उन्होंने 4 लाख का contribution किया, मान लीजिए उसमें 2.5 लाख से ऊपर का contribution 1.5 लाख का है, तो ये जो ब्याज इस 1.5 लाख पर बनेगा, से कुछ लोगों ने मुझे बोला भाटिया जी अपने आप को करेक्ट करिए, यहाँ तो रेकरिंग स्टाइल में कैलकुलेशन होता है। मैं मानता हूं सर रेकरिंग में कैलकुलेशन होता है, तो रेकरिंग स्टाइल में अगर आपका इंटरेस्ट इस 1.5 लाख रुपए पर जो भी बनेगा साल का गिवन प्रिस्क्राइब रेट से, वो पर्टिकुलर इंटरेस्ट ही केवल टैक्सेबल होगा। ठीक है, तो मुझे लगता है इससे कुछ क्लैरिटी आपको मिलेगी। अब एक और लाजमी question है sir, whether interest on interest shall also be taxable. जैसे मान लीजिए सर मैंने अभी बोला कि मेरा 56 लाख रुपीस का contribution है, प्लस मैंने इस साल 21-22 में 4 लाख का contribution किया, तो 2.5 लाख रुपए के contribution पर मान लीजिए मुझे नेक्स्ट ईयर ब्याज आया सर से 16,000, और जो ऊपर का contribution है सर 1.5 लाख, उसके ऊपर मुझे से ब्याज आया, ठीक है ना, से 8,000 रुपए, ठीक है ना, ऐसे ही मैं एज्यूम कर रहा हूं। तो सर ये 8,000 रुपए का ब्याज मेरा टैक्सेबल हो गया पहली बात, इस वजह से टीडीएस भी कट जाएगा अगर भारत सरकार ऐसा बोलती है। अब ये जो 8,000 रुपए का ब्याज है दोस्तों, इस 8,000 रुपए के ब्याज पर भी तो मैं भविष्य में ब्याज कमाऊंगा, ठीक है, से सेकेंड ईयर में, थर्ड ईयर में ऑनवर्ड्स, तो क्या वो ब्याज टैक्सेबल होगा? मुझे ऐसा लगता है सर वो ब्याज टैक्सेबल होगा। हालांकि मैं फिर बोलूंगा सर, भारत सरकार की जो फाइनल रूलिंग आनी है इस विषय पर, उसका आप वेट करें, है ना। Once this particular proposed amendment will become a law, then we will have such kind of clarity from CBDT. पर मुझे प्राइमा फेसा ही लगता है सर, क्योंकि interest on interest on such particular interest may also become taxable, but we need to wait for final clarity by CBDT. अब कुछ लोगों ने दोस्तों मुझसे पूछा कि Bhatia ji, what will be the tax rate on interest taxable as per the new provision, tax rate क्या होगी? तो मेरा सीधा सा सरल सा आंसर है सर, कोई स्पष्ट रेट भारत सरकार ने बोली नहीं, क्योंकि ये टैक्स इंडिविजुअल्स पर लग रहा है, तो आपके लिए जो रिलेवेंट स्लैब रेट है उस स्लैब रेट पर आपका ये इंटरेस्ट टैक्सेबल होगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको कुछ और प्रोविडेंट फंड के इंटरेस्ट के टैक्सेशन पर क्लैरिटी देने में मददगार सिद्ध होगी। हालांकि अभी भी कुछ क्वेश्चन जेन्युइनली रहते हैं सर, जिनका आंसर आने वाले समय में जब ये अमेंडमेंट फाइनल होगा तो सीबीडीटी जो क्लैरिटी देगी sir, that will be the final thing, और मैं उसके साथ आपके सामने आने की पुनः कोशिश करूंगा। तब तक के लिए सर बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।